तो अब यहां पे आप देख रहे हैं राइट कॉर्णर पे आईक्यू वीड आईक्यू प्रो तो मैं वही यूज करता हूँ वो सर्वीस क्या है तो मैं आज आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ कि क्या-क्या फीचर इसमें अवेलेबल है क्या प्राइजिंग है और क्या क्या आपको मिल जाता है यहां पे और यहां पे हम एक वीडियो अप्लोड करते हैं यहां पे आप देख सकते हैं कि सिंडिकेट आर्चिव माई वीडियो एच्छली इस एप के काफी सारे फंक्शन है मैं स्टार्टिंग कहां से करूँ मैं खुद कंफ्यूज हूँ तो यहां पे है हमारा वीडियोучें अचली आप यह वीडियो देख रहे होगँ तो यह वीडियो आपको पता ही होगा कि आल्रेडी अप्लोड किया गया है तो यह लास्ट वीडियो जो हमने डबल रोल के बाले में बनाया था तो हम इसे ऑप्टीमाइस करेंगे इस VidIQ से और यहाँ पर आपको सबसे पहले जो function दीख रहा है Archiving Video Source File to VidIQ तो सबसे पहले यह function क्या है तो यह है Send to Facebook का option यानि कि काफी सारे लोग ऐसा करते हैं कि आपना वीडियो यहाँ YouTube पे तो upload करते ही है और साथ में साथ में Facebook में भी upload करते हैं यह क्या करेगा जैसे ही आप YouTube में वीडियो फाइल अप्लोड करते हो साथ ही VidIQ अपने server में से वो Facebook में भी आपको directly दूसरी बार upload किये बिना Facebook में Send कर सकता है और यहाँ पे आपको preference में काफी सारे option दीख रहे हैं तो यह सारे optimization के option है यहाँ कि आप title, description उसके suggestions चाहते है character, counters, keywords यहाँ कि sub function यहाँ से on है तो हम यहाँ पे simply अपनी तरब से एक title डालते हैं यहाँ पे जैसे कि मैं यहाँ यहाँ पे डाल रहा हूँ how to make double roll video smartphone तो यहाँ पे आपको अभी कुछ suggestion नहीं दे रहे है तो video IQ आपको एक मन्त के अंदर यानि कि जो मैंने package भाई किया उसके अंदर मुझे boost video का option दे रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि you can optimize 9 more videos in 30 days यानि कि 20 videos मुझे boost के लिए मिलते हैं तो मैं इस video को boost करने वाला हूँ यहाँ से तो हमने boost कर दिया इस video को और अब आप देख सकते हैं कि काफी सारे यहाँ पे options आ चुके हैं optimization के लिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको काफी सारे यहाँ पे tags suggestion में दिये जा रहे हैं तो हम simply इस tag को use नहीं करेगे हम थोड़े बहुत अपनी तरफ से tags डालने की कोशिस करेगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमने tags डालना शुरू किये इस videoIQ के server को पता चल गया कि आप क्या डालना चाहते हैं कि आपकी वीडियो है और यहाँ पे हमें suggestions में दिखाई दिया गया है कि आपको titles में in words को include करने की जरूरत है तो यहाँ में smartphone निकाल देते हैं यहाँ पे हमने लिखा है make a double roll video in android app फिर यहाँ पे आप यह word भी choose करना चाहे तो कर सकते हैं मगर इसकी rating कम है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बास में number है जैसे कि हम यहाँ पे android निकाल देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 100 में से कुछ rating दिये गये है इस keyword को यानि कि android बहुत ही important keyword है यानि कि उसकी rating है 67% और Hindi Tech वीडियो उसकी rating कम है यह rating कितने search होते है YouTube में से महिने में उस basis पर निकाली गई है और trust me VidIQ हर एक दिन बहुत काम करता है इस rating पर और आपको valuable keywords ढूण निकालके देता है और मैं आपको पहले ही बता दूँ कि यह video sponsor नहीं किया गया है VidIQ से यह मैं personally आपको share करना चाता था जो चीज तो उसलिए मैं आपके साथ यहां पर share कर रहा हूँ यहां पर हम कुछ keywords डालते हैं और जैसे ही आप उस video के आसपास की keywords डालेंगे वैसे ही बहुत अच्छे-ची keywords आपको यहां पर suggestion box में आ जाएगे या फिर आपको personally लगे कि आपको personally कोई word पर search करके उस keywords को अलग से डूण निकालना है तो यहां पर भी आप search कर सकते हैं डबल रोल वीडियो उसके बाद enter कर दीजिए और यहां पर आप देख सकते हैं कि उस keyword पर या फिर उससे लगते कुछ videos और जिसके आप keywords यहां से ले सकते हैं और इसके views काफी ज्यादा है और इसकी मतलब की ratings भी ज्यादा है आप देख सकते कि views per hour वी पी एच यहनी कि यह पूरे वाइरल वीडियो चल रहा है और उन्होंने जो keywords चूज किये अपने वीडियो में उसमें से आप यहां से directly keyword आप प्लस पे आप click करेगे आपके tag box में व कि आपको काफी सारे useful keywords मिल गये है free how tutorial 2016 हिंदी और यहां पर है keyword inspector यानि कि यहां पर आप कोई भी keyword को search करके देख सकते है कि कौनसे वीडियो सर्च में आते है फिर उनके keywords भी आप ले सकते है जैसे कि मैं यहां पर लिख रहा हूं android एप एंटर और यहां पर अलग ही dashboard देख सकते है यानि कि upload करते time आप जब भी keyword add कर रहे हो यहां पर कोई भी keyword inspector में से कोई भी word आपको पता हो ऐसा search कर सकते है और उसे add करने के बाद यहां पर आपको related keyword यहां पर दिखाई देगे या फिर मिल जाएगे उस keyword को interest के time पर कितन search किया गया है year के वाइस last 30 days all time उसके लगते और भी कितने words है कितने बढ़ रहे है सारी information में तो कहुगा कि यहां से आपको मिल सकती है प्लस उससे related videos के भी आप words यहां से ले सकते है और आप यहां से अपने keyword को translate भी कर सकते है और यहां से आप clear कर सकते है सारे words को यहां पर आप icon देख रहे है clipboard जैसा उससे आप copy tags to keyboard कर सकते है यानि कि यह जो चार keywords है वो copy हो जाएगे और फिर आप कहीं पर भी जाके उसे paste करेगे तो वो keywords paste हो जाएगे तो आप यहां पर देख सकते हैं तो मतलब कि आप video upload करते time tags description यहां पर देख सकते हैं यहां पर जो आपको function दिये गए है वो आपको वो suggest कर रहे है कि आपने description में वो words को include नहीं किया है तो आपको यह सारे words description में add करने हैं और यहां पर आप click करके directly उस keywords को description में add कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि इस video को मैंने boost किया हुआ है यानि कि आप कोई भी video को video IQ से boost करते हो तो lifetime इस video को tags change कर सकते हैं और latest tags इसमें डाल सकते हैं और मैं आपको एक बात बता दू कि अगर आप इस चीज को buy करना चाहते हैं या फिर subscription इसका लेना चाहते हैं तो link description में available है तो अगर कोई special offer होगी तो वहां से आपको वह भी फाइदा मिलेगा तो उस link से आप बिल्कुल जाईएगा और इसे buy करने की सोचेगा या फिर आप इस annotation पर click करके भी उस चीज को खरिच सकते हैं उनकी official website पर उसकी pricing और plans देख सकते हैं यहाँ पर i button पर भी आप click करके यह चीज buy कर सकते हैं और मैं तो कहूगा कि आप बिल्कुल इस चीज को consider कीजे और buy कीजे अगर आप दिल से रो करना चाते हैं तो यह जजा है तो झाल झाल झाल